हेलो प्यारे future doctors, good evening. So we are live on Unacademy NEET live daily rotational motion पर लेक्चर नंबर सेवन रोटेशनल डायनामिक्स पढ़ने वाले हैं, देखने वाले हैं या सीखने वाले हैं। लेक्चर के बाद आप डिसाइड करिएगा आज हम करने क्या वाले हैं। तो भाई साहब आज ना पूरा का पूरा Rotational Motion ये कहानी हो चुका है, राइट? ठीक है, पूरा Rotational Motion आपके लिए कुछ इस तरह का सिस्टम है और आज आप देखिएगा कि क्या धमाका हम करने वाले हैं। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। चलिए सो स्टार्ट करते हैं गाइज फटाफट से, है ना। प्यारा सा लेक्चर है और इसमें फॉर श्योर मान के चलिए कि चार नंबर आपके खाते में हो सकते हैं बच्चों इस लेक्चर को देखने के बाद में। दुनिया में हमेशा ही इस लेक्चर में जो मैं आज पढ़ाने वाला हूं इसमें जनरल जो फ्री बॉडी डायग्राम्स की टेक्निक्स होती है वो सिखाई जाती है, लेकिन आज आपका ये भाई आपको रस्सी हटाओ टेक्निक सिखाएगा और आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, चलिए सो आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पर खुशी कि जितना इस इस लेक्चर के पीछे जो बैकग्राउंड वर्क है, राइट जी, तो कितनी खुशी हो रही है मुझे। इनफैक्ट आ, सारे लोग जिन्होंने इसमें मेहनत करी है बच्चों, राइट जी। सो देखिए, before starting with this session, meet this top team of Unacademy NEET जो आपको आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचा सकते हैं बच्चों। इतने कम समय में भी अगर अभी आप जीरो पर खड़े हैं तो ये लोग आपको जीरो से हीरो बना सकते हैं। इस टीम में वो ताकत है। डॉक्टर सचिन कपूर सर जिन्होंने एम्स, एआईपीएमटी, डीपीएमटी तीनों में ऑल इंडिया रैंक वन दिया है। अश्वानी त्यागी सर जिन्होंने कई सारे सिंगल डिजिट रैंक दिए हैं। Namo Kaul sir and myself Mahendra Singh, I have been teaching physics from past eight years and produce lots of rank in medical as well as in JEE बच्चों। और आप मुझे अपने प्यारे माही भैया के नाम से भी जानते हैं गाइस, राइट। सो इस प्यारी सी टीम के साथ इंटरेक्ट करने के लिए फटाफट से अपना फोन उठाइए और फोन उठाने के बाद में tiny U R L dot com slash NEET live chat इस यूआरएल को अपने फोन के ब्राउजर में जाकर एंटर करें, आप हमारे साथ जुड़ पाएंगे और बहुत सारी समस्याओं के समाधान आप कर पाएंगे। नाउ पूरी की पूरी टीम बेस्ट एफर्ट मारकर बच्चों आपको घर बैठे क्वालिटी कंटेंट दे रही है। बट अगर आप अपनी प्रिपरेशन को नेक्स्ट एक्स, एक्स्ट्रा लेवल पर ले जाना चाहते हैं, अगर एक्स्ट्रा एस प्रोवाइड करना चाहते हैं बच्चों, तो प्लस से बेहतर कोई एजुकेशनल प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता आपके लिए। ये बेस्ट है क्योंकि यहां पर टेस्ट और क्विजेस कंट्री के टॉप एजुकेटर्स ने खुद डिजाइन किए हैं, अपने इतने सालों का अनुभव यहां पर इन्वेस्ट किया है बच्चों। एंड डेडिकेटेड डाउट सेशन है जो कंट्री के टॉप एजुकेटर्स खुद लाइव आपके सामने आपका डाउट क्लियर करते हैं। सिलेक्शन ना हो गुंजाइश ही नहीं है बच्चों। मोर पर्सनलाइज्ड वे में not only Unacademy NEET team will guide you but as well Kota और दिल्ली के टॉप एजुकेटर्स भी आपको यहां पर मिल जाते हैं। एक सब्सक्रिप्शन ढेर सारा एक्सेस आपको यहां पर हो जाता है। करना क्या है, फटाफट अपना फोन उठाइए, अनअकैडमी लर्निंग ऐप which is the most trending app, इसको इंस्टॉल करो बच्चों। इंस्टॉल करने के बाद में go to the plus section, select NEET category and then get subscription बच्चों। उसके बाद में there are so many options that you have. अगर आप में से कोई कक्षा 10वीं में है या 11वीं में है, 10th और 11th के स्टूडेंट्स को I would like to suggest you should go for 2 years subscription. Early start करेंगे, अर्ली आप यहां पर फिनिश कर पाएंगे बच्चों। अगर अपने आप पर अर्ली इन्वेस्टमेंट करेंगे, अर्ली रिटर्न्स आपको मिलना चालू हो जाएगा बच्चों, right ji. So use the code MS live, this will give you additional benefits and lots of associated benefit with this code बच्चों, right ji. So don't forget to use MS live while coming on the plus. ये एक ऐसा कोड है जिसको यूज करने से सुहाना सफर तुम्हारा शुरू हो जाएगा। चलिए फटाफट से, don't count the days, make the days count, right जी। मोहम्मद अली साहब का बहुत प्यारा सा ये स्टेटमेंट है, अपने आप में बहुत मजेदार है। Don't count the days, make the days count. कुछ ऐसा करो यार कि जिससे आपके वो दिन गिने जाए। आप दिन गिनना बंद करो कि इतने दिन बचे हैं वो नहीं, जितना बचा है उसमें अपना पूरा पोटेंशियल डाल दीजिए, ताकि जब भी लोग बात करें तो आपके इन दिनों की बात करें, जब भी बात करें तो उसकी बात करें जो अभी मेरे सामने स्क्रीन पर मुझे सुन रहा है। बात करेंगे वो जहां में खड़े होकर आपकी कुछ ऐसा कर गुजरिए कि जमाना याद रखे बच्चों। एक बात ध्यान रखिएगा कि जब हमारा जन्म होता है तब हमें कोई नहीं जानता। जब भगत सिंह का जन्म हुआ था तब किसी को नहीं पता था कि भगत सिंह कौन है, क्या है, लेकिन जब ऐसा कुछ कर गुजरे तो इतनी कम उम्र में आज पूरी दुनिया सलामी देती है बच्चों। तो जन्म कोई याद नहीं रखता, काम ऐसे कर गुजरिए जिससे तुम्हारा पूरा का पूरा जीवन दूसरों के लिए इंस्पिरेशन हो जी। चलिए स्टार्ट करते गाइज। और यहां पर देखिए जरा, तो आप लोगों को लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ाया था? लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था कि जैसे हम एनएलएम में देखते हैं external force is equal to mass into acceleration of centre of mass. Translation motion के लिए ये ट्रांसलेशन की मेन इक्वेशन है जो कि यहां पर भी रोटेशनल डायनामिक्स में बड़ी काम आती है, ठीक है। जहां पर एसीएम क्या है बच्चों? Acceleration of centre of mass. ये क्या है बच्चों? This is total mass of the body and this is the total external force acting over the body. याद रखिएगा इक्वेशन को, बड़ी काम आने वाली है जब रॉड से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको करवाए जाएंगे। दूसरी बेहद महत्वपूर्ण इक्वेशन जो पिछले लेक्चर में आपको डिराइव करवा चुका था, अगर आप में से किसी ने नहीं देखा, I request you guys playlist में जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और फिर आप इसको देख लीजिए ताकि आपको समझ में आए कि भाई चल क्या रहा है। Tau is equal to I alpha, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आई होगा क्या? Moment of inertia. Sir moment of inertia अलग अलग एक्सिस पर अलग अलग होता है। कौन सा moment of inertia? About an axis of rotation, AOR का मतलब, मतलब आपको एक्सिस ऑफ rotation के अबाउट moment of inertia लिखना है। फिर आपका एंगुलर एक्सेलरेशन हो गया। टाउ क्या होगा बच्चों? Torque about axis of rotation. देख लेते जरा कौन कौन आ गया है। तो welcome Shreya, Animesh, Here some facts. Okay, Twinkle, Beda, Ratna, Amita, काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स आ गए हैं, राइट जी। चलिए तो यहां पर देखो जरा, क्वेश्चन पर अभी आएंगे थोड़ा सा, है ना। तो constant motion of rotating body, constant motion of rotating body में सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों एटवुड मशीन की, सिंपल पुली की। जब हम लोगों ने एनएलएम पढ़ा था उसमें जब हम पुली के क्वेश्चंस करते हैं तो उस पुली के क्वेश्चंस में हम जो पुली होती है उसे मासलेस कंसीडर करते हैं, लेकिन now we are entering into the zone जहां पर पुली के मास को इग्नोर नहीं किया जा सकता, अगर किया बात गड़बड़ हो जाएगी। तो सवाल बिल्कुल एनएलएम जैसे होंगे, सवाल बिल्कुल एनएलएम जैसे होंगे बच्चों, लेकिन कहानी थोड़ी सी उलट होगी। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक एटवुड मशीन है, आप यहां पर डायग्राम भी देख लीजिए पीछे। चलिए लाइक दिस, तो killer visualisation, see this first, killer visualisation देख लीजिए। एप्पल जो दोनों हैं उन दोनों का मास सेम है। भाई साहब मार्केट में जाकर एक सेम मास के एप्पल ढूंढ पाना, समझ रहे हो आप कितना बैकग्राउंड वर्क लगता है जी। तो एग्जैक्ट सेम मास के एप्पल आपके लिए ढूंढे गए, सर्च किए गए, एग्जैक्ट वेट करवाया गया, और उसके बाद में अगर मुझे इस, इसको रोटेट कर, you can feel this, देखो रोटेट भी हो रहा है, राइट जी। तो यहां पर अगर आप देखेंगे as I put my car key over here, mass one side is increased और ये नीचे की तरफ आ गया गाइस। सिमिलर टू that अगर आप यहां पर देखेंगे, ये मैंने कहा कि यार ये किलर विजुअलाइजेशन तो आपने देख लिया, लेकिन क्यों ना आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भी दे दिया जाए बच्चों। तो यहां पर देखिए आप, दो बॉटल्स हैं, दो बॉटल्स हैं बच्चों, और दोनों की दोनों बॉटल्स में वाटर इक्वल है, सेम डायमेंशन की बॉटल्स हैं। तो ये सिस्टम अभी रेस्ट में है, लेकिन जैसे ही मैं यहां पर क्या करूंगा, एक तरफ बॉटल में मास, एक तरफ मैं क्या करूंगा बच्चों, अगर मैं यहां पर मास इंक्रीज करूंगा, जैसे ही मैंने यहां पर की कनेक्ट करी, देखो ये क्या कर गया, रोटेट कर गया। Are you getting my point और not? That we need to learn today कि सर अगर ये रोटेट किया तो फिर ये क्या कंसेप्ट है, ये क्या कॉन्सेप्ट है। इसमें एक बात का ध्यान रखिएगा, जो ये रस्सी है ना, जो ये रस्सी है बच्चों इस पुली में, देखो जिस रेट से, जिस रेट से, जिस रेट से बच्चों ये बॉटल नीचे जाएगी, उसी रेट से ये रस्सी भी नीचे जाएगी, और उतने ही टेंजेंशियल एक्सेलरेशन से, उतने ही टेंजेंशियल एक्सेलरेशन से आपका पुली भी रोटेट करेगा लाइक दिस। मतलब कि हम यहां पर एक कंसिडरेशन लेकर चलेंगे, रस्सी पुली के ऊपर फिसलनी नहीं चाहिए। अगर रस्सी पुली के ऊपर स्लिप मार गई तो बात ठीक ठीक बैठेगी नहीं। ठीक है जी, चलिए सो बढ़े आगे, अब आगे बढ़ते हैं। सो अगर यहां पर रस्सी स्लिप कर जाती है तो फिर कंस्ट्रेंट काम नहीं करेगा। तो जो हमने यहां पर सीखना है वो कंस्ट्रेंट क्या है बच्चों? कंस्ट्रेंट ये है कि इस इक्वेशन में, चलिए आपको दिखाता हूं कंस्ट्रेंट क्या है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। तो अगर ये वाला जो रस्सी है अगर ए एक्सेलरेशन से ऊपर जाएगा तो इधर वाला एंड भी ए एक्सेलरेशन से नीचे आएगा, और जब ये पुली रोटेट करेगी बच्चों तो इसका एक्सेलरेशन भी क्या होगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वही आपके ए के बराबर होगा।
अगर ये v velocity से ऊपर जाएगा तो ये भी v velocity से नीचे आएगा। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बशर्ते एक चीज, इस पुली पर क्या नहीं होना चाहिए, तो रस्सी स्लिप नहीं करनी चाहिए बच्चों। आप में से जो लोग गांव में रहते हैं उन्होंने गांव में कुएं में से पानी निकाला होगा, वहां पर भी आप लोगों ने बाकायदा पुली का इस्तेमाल किया होगा, राइट जी। चलिए, तो आज ऐसे एक्सपेरिमेंट्स की भरमार है इस लेक्चर में। आप देखिए जरा कि एक फिजिसिस्ट की जो सोते बैठते उठते जागते फिरते केवल और केवल Physics में डूबा रहता है, क्या सोच सकता है, क्या बना सकता है। और यह होता है बस आप लोगों के प्यार, आप लोगों की मोहब्बत की वजह से बच्चों। दूसरा कंस्ट्रेंट है, अगर मेरे पास यहां पर एक रॉड हो और उस रॉड में दो इस तरह की अगर डिस्क लगी हो बच्चों, and if this rod is rotating like this, अगर ये रॉड ऐसे रोटेट करेगी तो यहां पर ये भी, अगर ये ओमेगा से रोटेट करेगी तो ये भी ओमेगा से रोटेट करेगा, ये भी ओमेगा से रोटेट करेगा, ठीक है। देखिए चलो, अब देखो मेहनत की जो मैं बात कर रहा था ना, अब ये किसी को यहां पर अगर आप देखोगे तो you can not, you you think कि ये ऐसे घूमेगा, आप ऐसे सोच रहे होंगे कि sir this will rotate like this, नहीं, सिस्टम ऐसा नहीं है, इसके rotation का सिस्टम ऐसा है। तो I would like to take help from right Bisma please. देखो जरा आज भाई क्या क्या चीजें होती है और कैसे यहां पर मेहनत की जाती है। थिंक तो यार मतलब बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये दो डिस्क देखो केवल पेपर से बना ली हमने, राइट जी। तो we have disc over here. Now if we rotate like this तो you can understand कि सर ये rotation कुछ इस तरह से होगा, this will be the rotation. ये भी आपका this will also rotate with omega, this will also rotate with omega and this will also rotate with omega. That is the simple concept that we have. Are you getting my point और not? So this is what we called constraint. तो एक एक चीज आज आपके लिए बनाई गई है, बस स्टे ट्यून्ड और मजे करते रहिए। साइकिल आप लोगों ने चलाई होगी, चलाई कि नहीं चलाई साइकिल? मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? मजा आ रहा है तो चैट बॉक्स में अपनी मोहब्बत और लाइक्स के रूप में रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। 500 से कम लाइक आज मुझे नहीं देखने बच्चों, जब मैं ये session खत्म करके यहां से हटूं, ठीक है, तब लगेगा मजेदार बात है। साइकिल को अगर आप देखते हैं, जब आप साइकिल चलाते हैं बच्चों तो यहां पर दो व्हील्स हैं, एक यहां पर बैक वाला व्हील है जो छोटा है, एक फ्रंट वाला व्हील है जो बड़ा है। दोनों के दोनों व्हील्स किससे कनेक्टेड है बच्चों? एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है जिसे आप चेन के नाम से जानते हैं। तो आप देखेंगे सर अगर ये ओमेगा से घूम रहा है तो ये भी ओमेगा से घूमेगा, दोनों का ओमेगा सेम होगा। हालांकि एक पहिया छोटा है और एक पहिया बड़ा है, उस वजह से उनके टेंजेंशियल वेलोसिटीज बदल सकते हैं। तो समझिए साइकिल में भी rotation, क्या बात है जी, आ जाइए। और ये सब होता है बच्चों आपकी मोहब्बत से, आपकी मोहब्बत मिलती जाती है, धमाल होते रहता है, राइट। अब यहां पर अगर आप देखेंगे सर तो अगर ये एक वेलोसिटी आपने दे दी, सपोज अगर ये we velocity से ये वाला रस्सी इधर जा रहा है, ये we velocity से रस्सी इधर जा रहा है बच्चों, ये साइकिल का साइकिल का ही तो सिस्टम है बच्चों। ये साइकिल का पीछे वाला पहिया, ये साइकिल का आगे वाला पहिया, या यूं कह दो कि सर ये आगे वाला ये पीछे वाला, एक ही बात है, छो-, छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, जैसा डायग्राम बनाया।
नाउ तो ये ओमेगा से रोटेट होगा बच्चों, तो इसका ओमेगा ओमेगा टू है और इसका ओमेगा क्या होगा बच्चों, ओमेगा वन, क्योंकि इनके रेडियाई क्या है जी, डिफरेंट है। तो वेलोसिटी दोनों की सेम है, वेलोसिटी दोनों की क्या है बच्चों, सेम है। इसका टेंजेंशियल वेलोसिटी भी v होगा क्योंकि इस रस्सी का वेलोसिटी v है, तो इसका टेंजेंशियल वेलोसिटी v होना चाहिए, और अगर इसका टेंजेंशियल वेलोसिटी v है तो इसका एंगुलर वेलोसिटी मैं कैलकुलेट कर सकता हूं। और बात वाजिब भी है, बात बिल्कुल वाजिब है सर। अगर ये छोटा पहिया है और अगर ये बड़ा पहिया है तो ये हो सकता है जब ये दो रिवॉल्यूशन लगा ले तब इसका एक रिवॉल्यूशन बने। भाई ये प्रैक्टिकली भी तो समझ में आता है ना। सो ये यहां पर हम रिलेशन यूज करके v और a को अल्फा और ओमेगा के साथ रिलेट कर सकते हैं। ठीक है जी, चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब बात आ जाती है क्वेश्चंस पर। सीख लिया सर, समझ लिया, सारे किलर विजुअलाइजेशन हो गए? नहीं, आज के लेक्चर में किलर विजुअलाइजेशन की भरमार है, खजाना है आज तो। अभी कहां हुआ, जो स्टार्ट करते वक्त दिखाया था रॉड वाला कॉन्सेप्ट, वो तो अभी आना है, लेकिन जिस टेक्निक की मैं बात कर रहा था चलिए उस पर बात करते बच्चों। Read the question carefully. A disc shaped pulley of mass m is equals to 4 kg। इस पुली का मास m is equals to 4 kg है। शेप कैसा है बच्चों, डिस्क शेप्ड है। चलिए जी, जो जो चीज काम की उसे हम यहां पर क्या करेंगे, डब्बे में डाल लेंगे, जब जरूरत पड़ेगी डब्बा खोल के यूज कर लेंगे। रेडियस उसका दिया हुआ है sir 0.5 metre. Okay, can rotate freely about its centre. A block of mass capital M is equals to 2 kg। Capital M का मास, कैपिटल M कितने का है बच्चों, 2 kg का है। Hangs from the pulley through a massless string that is slightly wrapped round the pulley. When the system is released, there is no slipping between the pulley and the string. बिल्कुल कॉन्सेप्ट बहुत आसान है बच्चों। अभी अगर चाहूं तो मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा भी सकता हूं, राइट जी, कि एक रस्सी को, एक रस्सी को पुली के ऊपर लपेट दो और एक यहां पर सेफल एप्पल जिसको कहते हैं, राइट, लटका दो और छोड़ दो, तो वो पुली अनवाउंड, वो पुली रोटेट होगी बच्चों, रस्सी अनवाउंड होगी और आपका एप्पल नीचे की तरफ चला जाएगा। गेटिंग my point और नॉट? चलिए, तो यहां पर अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, क्या क्या पूछा? सबसे पहला पूछा है calculate the angular acceleration of the pulley. अगर ये रोटेट होगा इस तरह से अल्फा से, तो एंगुलर एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर लेते हैं। सिंपल सी बात है, यहां पर पहले स्टैंडर्ड मेथड सिखाता हूं, फिर मैं सिखाता हूं मेरे वाला जुगाड़, जिसको मैं कहता हूं रस्सी हटाओ टेक्निक। चलिए जरा देखिए, पहले आप यहां पर देखेंगे सर तो इस स्ट्रिंग में कोई टेंशन होगा बच्चों, जिसको आप टी बोल दीजिए। सो, एक यहां पर फ्री बॉडी डायग्राम बनेगा, एक फ्री बॉडी डायग्राम बनेगा बच्चों ब्लॉक का, यह स्टैंडर्ड मेथोडोलॉजी है। So capital M G is acting in the downward direction. एक मिनट, हाँ फास्ट हो तो बोलते जाइएगा, है ना, क्योंकि मैं फास्ट हो जाता हूं कभी कभी, मजा आता है ना मुझे, मुझे मजा आता है तो फिर मैं जो है, है ना, Because I am enjoying the physics बच्चों, जब मैं Physics एंजॉय करता हूं ना तो थोड़ा सा एनर्जी, थोड़ा थ्रस्ट मिल जाता है, तो फिर थोड़ी चीजें वैसी हो जाती है। ऊपर की तरफ लगेगा sir tension T, of course ये नीचे जा रहा है एक्सेलरेशन ए से, तो पहली इक्वेशन मिल जाएगी sir M G minus T is equal to capital M into में। This is the first equation that we have with the help of free body diagram of this capital M बच्चों, राइट जी, ये समझ में आया। दूसरा हम यहां पर डायग्राम बना सकते हैं सर, ये डिस्क मैंने लिया, ये रोटेट करेगा ऐसे अल्फा की तरह, और यहां पर आप बोलेंगे सर ये टेंशन टी। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना यहां पर बातों को। अगर यहां पर देखेंगे सर इसका मास स्मॉल एम है, अगर यहां के अबाउट रोटेट हो रही है, who is responsible to rotate this, इसको रोटेट करने वाला रिस्पॉन्सिबल कौन है? अरे भाई साहब ये टेंजेंशियल टेंशन जो लग रहा है, this is responsible. तो आप यहां पर लिखेंगे sir tau is equal to I alpha. I कहां पर लिखोगे? About axis of rotation. ये पुली कहां के अबाउट रोटेट कर रहा है? रोटेटिंग अबाउट this point. तो लिखो जरा टाउ। टाउ की बात अगर आप करेंगे तो सर वो हो जाएगा आपका टी इंटू में आर, moment of inertia हो जाएगा सर आपका small M R square divided by two, और ये हो गया सर अल्फा। बट एक और इक्वेशन हमारे पास है, और वो इक्वेशन कौन सी है जो अभी सिखाई थी, कंस्ट्रेंट वाला कॉन्सेप्ट बच्चों, कंस्ट्रेंट सिखाया था ना, कंस्ट्रेंट, जिसमें क्या बोला था कि अगर ये पुली रोटेट होगी किससे बच्चों, if this pulley rotate with alpha, तो इसका जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है वो ए के बराबर होगा। So by the constraint of rotation I can write sir A is equal to alpha R, और I can write बच्चों क्या लिख दूं, सो लिखूंगा मैं यहां पर alpha is equal to A by R. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये हो गया समीकरण नंबर एक, ये हो गया बच्चों समीकरण नंबर दो, ये हो गया सर समीकरण नंबर तीन। एक दो तीन की तिकड़ी को सॉल्व करो, एक दो तीन की तिकड़ी को सॉल्व करो, मजे करो, आंसर ले आओ। तो ये अब तुम जानते हो, ये अब तुम जानते हो कि सर इन तीनों को कैसे सॉल्व करना है और कर भी सकते हो। Are getting my point और not everyone? मजा आ रहा है जी? अगर आप वैल्यूज पुट अप करेंगे मैं बता दूंगा अभी, हालांकि second methodology is quite easy, तो उससे हम फाइनल सॉल्यूशन भी कर लेंगे। अब मैं बताता हूं मेरा जुगाड़ टेक्नोलॉजी जो है रस्सी हटाओ टेक्निक। चलिए कौन सी टेक्निक के बारे में बात कर रहा हूं बच्चों? मैं टेक्निक के बारे में बात कर रहा हूं रस्सी हटाओ और मजे पाओ। चलिए लिख देते हैं यहां पर आपके लिए, लिख दिया यहां पर बच्चों रस्सी हटाओ टेक्निक, रस्सी हटाओ, रस्सी हटाओ टेक्निक। चलिए इस टेक्निक को जरा फॉलो करते हैं और क्या सिखाते हैं इसमें, तो आपको इसमें सिखाते हैं इस तरह की बात कि ये जो पुली है इस पुली में ये वाला पॉइंट ऑफ rotation होगा, ये पुली इस तरह से रोटेट करेगी, कुछ ना कुछ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा होगा। दूसरी बात, अगर इस रस्सी को हटा दो तो कैसे हटेगी, सुनना बात को ध्यान से भाई। अगर इस रस्सी को हटाते हो एज अ सिस्टम अगर आप कंसिडर करते हो तो यहां पर आपको यह बात समझ में आएगी सर कि यहां पर अगर टेंशन ऊपर लग रहा है तो यहां पर टेंशन नीचे लग रहा है, मतलब ये टेंशन कैसा हो गया, इंटरनल हो गया। तो केवल और केवल एक्सटर्नल कौन अवेलेबल है, एक्सटर्नल अवेलेबल जो फोर्सेस है, एक तो इस डिस्क का सेल्फ वेट स्मॉल एमजी नीचे की तरफ, एक लगेगा बच्चों क्योंकि हिंज है, किसी ने तो पकड़ के रखा है तो नॉर्मल भी होगी, नहीं तो ये डिस्क नीचे आ जाती। और दूसरा यहां पर जो होगा वो होगा बच्चों कैपिटल एमजी, रस्सी हटाकर उसकी जगह मैंने सीधा मास ऊपर रख दिया। अब ध्यान से सुनना, तो इस पॉइंट ओ के अबाउट अगर आप बैठकर देखेंगे, इस पॉइंट ओ के अबाउट अगर आप बैठकर देखेंगे तो torque about O is equal to moment of inertia about O into में आप लिखेंगे बच्चों अल्फा। डायरेक्ट टेक्निक है बच्चों, जुगाड़, बड़े बड़े पुली के सवाल भी तुम इससे चुटकियां बजाकर निपटा सकते हो, तो ध्यान दीजिएगा। सो यहां पर आप लिखेंगे सर torque, अगर इस पॉइंट के अबाउट देखोगे एन का torque होगा क्या? नहीं होगा। एमजी का torque होगा क्या? सर नहीं होगा, क्योंकि वहीं से पास हो रहे हैं। torque किसका लिखोगे? लिखोगे सर कैपिटल एमजी इंटू में आर, कैपिटल एमजी इंटू में क्या लिखोगे बच्चों? कैपिटल आर लिखोगे। दूसरी बात, अगर मैं यहां पर आई नोट की बात करूं, किसकी बात करूं बच्चों? आई नोट की, मतलब moment of inertia about point O. तो यहां थोड़ा सचेत हो जाना, इस इनिशियल सिचुएशन में अगर आप ये देखते हैं तो इस पॉइंट के अबाउट moment of inertia क्या होगा? तो एक तो होगा sir M R square divided by two, ये डिस्क का है, लेकिन प्लस आपको करना पड़ेगा बच्चों कैपिटल एम इंटू में आर स्क्वायर। सर ये कहां से लाए? अरे यहां पर पार्टिकल रखा ना, यहां पर पार्टिकल रखा है ना जिसका मास कैपिटल एम है, तो इसका भी तो moment of inertia होगा ना यहां पर M R square, M into में डिस्टेंस का होल स्क्वायर, तो यही करूंगा ना एम आर स्क्वायर इंटू में लिख देंगे सर आप अल्फा। चलिए सारी बात आप जानते हैं। तो आपसे पूछा था एंगुलर एक्सेलरेशन, सॉल्व करके आप देखेंगे बच्चों ये हो जाएगा कैपिटल एम जी आर, यहां पर आप आर स्क्वायर को कॉमन करें, that would be small m by two, this will be आपका कैपिटल एम इंटू में अल्फा, ये आप कैंसिल आउट करेंगे, so this result comes out to be alpha का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, capital M G divided by small m by two plus आपका कैपिटल एम और इंटू में आप यहां पर आर कर देंगे बच्चों। Are getting my point और not? So this is the result. अगर अल्फा आ गया जी, अगर अल्फा आ गया तो टी भी निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात है क्या एवरीवन? बहुत बढ़िया, राइट जी, मजा आया, समझ में आया। सो जुगाड़ टेक्निक आसान है या स्टैंडर्ड मेथड आसान है? तो चलिए एक और सवाल देखिए, उससे डिसाइड करिएगा कि सर कौन सा टेक्निक आसान है। अगर आप यहां पर देखिए जो सारी वैल्यूज गिवन थी उसके हिसाब से हम कैलकुलेट अगर कर ले बच्चों, तो वैल्यूज पुट अप कर दीजिएगा आप and you will get the result. सारे वैल्यूज आपको दिए हुए हैं। टेंशन के लिए, टेंशन के लिए तो ये इक्वेशन यूज करना पड़ेगा बच्चों, M G minus T is equal to mass into में ए। अच्छा ये ए क्या बीमारी है? ए है यहां पर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, जिसका वैल्यू कितना हो जाएगा, तो इस गिवन इक्वेशन के लिए हम जानते हैं sir A is equal to alpha R, जिसकी वैल्यू हो जाएगी बच्चों capital M G divided by small m divided by two plus आपका capital M. Are you getting my point और नॉट? This is a का वैल्यू निकाल सकते हो, सॉल्व कर लेना, रिजल्ट आ जाएगा। बताओ टेक्निक मजेदार लगी कि नहीं लगी?
ठीक है जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब यहां पर देखो जरा अगला और एक और सवाल। ऐसे सवाल ना बड़े बड़े मुश्किल से होते हैं बच्चों, बड़े मुश्किल से होते हैं। कहते हैं कि जरा देखो, पहला ऐसे समझो, एक बात यह समझना बच्चों कि अगर, अगर यहां पर ये जो सिस्टम है इसमें अगर मासेस अलग-अलग है तो फॉर श्योर इस रस्सी का इधर और इस रस्सी का इधर टेंशन अलग-अलग होना चाहिए। आपको दो डायग्राम बनाकर इसको एक्सप्लेन करता हूं, इस दो डायग्राम बनाकर आपको एक्सप्लेन करता हूं और हम चलते हैं कहां पर बच्चों, We'll discuss this thing on the black screen. See here, यहां पर देखो जरा, मेरे पास एक पुली है जी, मेरे पास एक पुली है, इस तरफ यहां पर टेंशन अगर टी है और यहां पर भी अगर टेंशन टी है बच्चों, तो आप देखेंगे सर ये जितना, ये जितना torque देगा क्लॉकवाइज, ये कितना torque देगा बच्चों, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज, ये जितना torque एंटी क्लॉकवाइज देगा उतना ही ये torque कैसा दे देगा क्लॉकवाइज। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, अगर इधर और इधर टेंशन इक्वल तो आप बोलेंगे सर नो torque, और अगर नो torque है, नो torque है तो मतलब पुली रोटेट नहीं करेगा। क्या करेगा बच्चों, तो आप बोलेंगे सर पुली रोटेट नहीं करेगा बच्चों। और अगर पुली रोटेट नहीं करेगा बच्चों, अगर आपका पुली रोटेट नहीं करेगा तो फिर आपको सॉल्व ही नहीं करना है, फिर तो किस बात के लिए सॉल्व करना। लेकिन रोटेट भाई टेंशन के केस में सर आप ही ने तो सिखाया था, रस्सी अगर एक हो, एक रस्सी तो टेंशन सब जगह सेम होगा। अब आप ही बोल रहे हो सर टेंशन यहां पर अलग-अलग होगी, क्यों होगी, जरा उस पर चर्चा करते हैं जी। क्योंकि अगर आप यहां पर बोल रहे हो कि सर ये ऐसे रोटेट कर रही है, तो इस पुली के ऐसे रोटेट करने के लिए यहां पर टेंशन अगर T1 है और यहां पर टेंशन अगर आपका T2 है, तो मुझे यह बोलना पड़ेगा, मुझे बोलना पड़ेगा ये कैसे रोटेट कर रही है, ये रोटेट कर रही है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। दो torque आपको मिलेंगे, कौन सा वाला, एक मिलेगा एंटी क्लॉकवाइज, एक कैसा मिलेगा बच्चों, क्लॉकवाइज। भाई ये कैसे रोटेट कर रही है पुली, रोटेट कर रही है क्लॉकवाइज। कौन सा torque बड़ा होना चाहिए, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? तो आप बोलोगे sir clockwise torque must be more than anti clockwise torque. तो यहां पर आप अगर देखेंगे बच्चों तो टाउ नेट जो है वो नॉन जीरो है, होना भी चाहिए, तभी तो ये पुली घूमेगा, और ये पुली घूमता है, that is why रस्सी एक होने के बावजूद भी हम यहां पर टेंशन क्या लेते हैं बच्चों, अलग-अलग लेते हैं। वही केस यहां पर है। तो अगर आप इस सवाल को सॉल्व करना चाहते हैं, every information is given to you, यहां पर सब कुछ आपको दिया हुआ है, रीड कर लीजिए एक बार। Mass M1, mass M2 and pulley बच्चों, ठीक है। तो यहां पर मास M1 10 kg, मास M2 5 kg और पुली का मास 10 केजी दिया हुआ है, रेडियस इज 1 मीटर। सबसे क्या पू-, सबसे पहले पूछा बच्चों, calculate acceleration of each block. अगर ये, अगर ये ए से ऊपर जाएगा तो ये ए से नीचे आएगा, यही तो कंस्टेंट सिखाया अभी। अभी जो किलर विजुअलाइजेशन दिखाया था उस किलर विजुअलाइजेशन में क्या फील किया आपने, आपने उसमें यही तो फील किया कि सर अगर हम विजुअलाइज करें चीजों को ढंग से, मैं दिखा देता हूं विजुअलाइज करके, एक बारी फिर से, है ना जी, मैं विजुअलाइज करके दिखा देता हूं बच्चों। बड़ा पूरे हफ्ते से सोच रहा था मैं कि भाई साहब ये बच्चों को कैसे दिखाया जाए। देखो मास बढ़ा रहा हूं, ये मास बढ़ाया मैंने, राइट। तो आप यहां पर ये देखेंगे कि सर जितने एक्सेलरेशन से, जितने एक्सेलरेशन से नीचे जाएगा उतने एक्सेलरेशन से ऊपर भी जा रहा है। वो अटक गया, उस पर ध्यान मत देना कि सर रुक क्यों गया, वो रुक गया because मैंने इस तरफ पीछे ना फिंगर से रोक दिया उसको, अदरवाइज ना ये वाली बॉटल पूरी ऐसे ऊपर चढ़ जाएगी और फिर हो सकता है कि मुझे चोट लग जाए। मैं नहीं चाहता कि मुझे चोट लगे, Physics से मुझे बहुत मोहब्बत है, लेकिन अपने आप से भी तो करता हूं ना, है ना जी। चलिए तो यहां पर ध्यान दीजिए जरा, तो क्या चीजें हो रही है बच्चों, दोनों का एक्सेलरेशन अगर सेम होगा जी, तो दोनों का एक्सेलरेशन अगर सेम होगा तो दो इक्वेशन क्या क्या बनेगी, देखो यहां पर जरा, तीन फ्री बॉडी डायग्राम्स यहां पर है, M2 वाले ब्लॉक का, M1 वाले ब्लॉक का और किसका बच्चों, यहां पर दोनों torque की इक्वेशंस का। तीन इक्वेशंस बनेगी। ये स्टैंडर्ड मेथड है, पहले स्टैंडर्ड मेथड बता रहा हूं, फिर मैं बताऊंगा अपनी जुगाड़ टेक्नोलॉजी और फिर हम बढ़ेंगे बच्चों आगे। तो अगर आपने यहां पर बोला कि सर M2 ऊपर जाएगा, यहां पर जो डायग्राम्स है उसमें मैं थोड़ा सा, मतलब मैंने जो बना लिया डायग्राम उसके अकॉर्डिंग इसको मैं ऊपर ले जाता हूं और इसको मैं नीचे लाता हूं, राइट, क्योंकि यहां पर फ्री बॉडी डायग्राम में M1 नीचे आ रहा है। चलो कोई बात नहीं, तो आप लिखेंगे सर M1 इंटू में जी डोमिनेट करेगा, तो M1 इंटू में जी माइनस आप लिखेंगे sir T1 is equal to आपको लिखना पड़ेगा सर M1A। ये बना सर आपका इक्वेशन नंबर वन। इधर देखो ऊपर जा रहा है, कौन डोमिनेट करेगा, ऊपर जा रहा है तो जो ऊपर वाला फोर्स है वो डोमिनेट करेगा, वो खींच के ले जाएगा। तो इत्थे आपको लिखना पड़ेगा कि sir T2 minus M2G is equal to हो जाएगा बच्चों M2A। This is आपका इक्वेशन नंबर टू। तीसरी बात, इस पुली के बारे में जब आप बात करेंगे बच्चों, चूंकि आपने कहा है कि ये ऊपर जाएगा, मतलब ये पुली कैसे रोटेट करनी चाहिए, ये पुली रोटेट करनी चाहिए क्लॉकवाइज सेंस में, और क्लॉकवाइज सेंस में मतलब T1 का torque ज्यादा होगा, T2 का torque कम होगा। तो यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, डोमिनेटिंग torque कौन है उसे जज करिएगा। सो डोमिनेटिंग डोमिनेटिंग torque है ना जी, डोमिनेटिंग torque की अगर आप बात करेंगे तो सर T1 इंटू में R, इसमें से आप माइनस करेंगे सर T2 इंटू में R is equal to, ये हो जाएगा सर आपका I इंटू में अल्फा, एंड, एंड अल्फा का जो वैल्यू है बच्चों वो होगा आपका A डिवाइडेड बाय R। तो ये जो चार इक्वेशन है कुल मिलाकर, जब तुम इन चारों इक्वेशन को आपस में गुणा जोड़ भाग घटाव करके सॉल्व करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा। भाई बेसिक मैथमेटिक्स मैंने ना सिखानी कि इन इक्वेशंस को कैसे सॉल्व करना है, अगर वो मुझे सिखाना पड़ रहा है, है ना जी, तो माफ करिएगा दोस्तों, थोड़ा काम करिए खुद, है ना जी। तो ये नहीं सीखना अपन ने, बस आपको करना यह है कि यार इन दोनों को ऐड कर देना, इन दोनों को ऐड कर देना, सब्सट्रैक्ट कर देना, कुछ कर लेना, आंसर आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं बच्चों?
बहुत बढ़िया। अब अगर आंसर आ जाएगा तो जुगाड़ टेक्नोलॉजी क्या कहती है, जिसे कहते हैं सर रस्सी हटाओ टेक्निक, या भाई मैं अपने अगर लैंग्वेज में बात करूं ना, वैसे भी हमारा जो इंदौर है वो बड़ा फेमस है। किस मामले में फेमस है? जुगाड़ के मामले में। कोई भी इंदौरी अगर आपको मिल जाए ना, कोई ना कोई जुगाड़ बिठाई लेता है कहीं ना कहीं। तो यहां पर कौन सी टेक्नोलॉजी है बच्चों? जुगाड़ टेक्नोलॉजी। तो या तो आप यहां पर क्या करिए जी, या तो आप इसे रस्सी हटाओ टेक्निक कह दो या जुगाड़ टेक्नोलॉजी कह दो। अब देखो जरा यहां पर मैंने क्या किया, जो रस्सियां थी दोनों तरफ उनको हटा दिया। हटाकर सीधे क्या किया, जो M1 वाला ब्लॉक था उसको यहां पे लाके रख दिया, जो M2 वाला ब्लॉक था उसको यहां पे लाके रख दिया, रख दो। हर जगह काम करेगी, किसी भी जगह पर लगा दो तुम, किसी भी सिनारियो में, इट वर्क्स एवरीवेयर। बस ध्यान रखना चीजों में कि भाई आपका mg डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है बच्चों। तो ये mg डाउनवर्ड हो गया, ये mg डाउनवर्ड हो गया। अब अगर तुम यहां पर बैठकर देखोगे, अगर तुम यहां पर बैठकर देखोगे और अगर तुम समझोगे, सपोज हमने बोल दिया कि sir M2 is more than M1 और वो दिया हुआ है, M2 is more than M1 दिया हुआ है ना क्वेश्चन में, तो ये ज्यादा होगा, ये ज्यादा होगा, तो दो torque है यहां पर, दो torque है, एक torque छोटा सा इधर बिकॉज M1, एक torque छोटा सा इधर बिकॉज ऑफ M2। तो आप यहां पर बोलेंगे सर जो नेट torque मिलेगा इसमें, वो नेट torque मिलेगा कुछ इस डायरेक्शन में, ये होगा आपका अल्फा इस तरह से, राइट जी। तो क्या लिखोगे देखो, M2G इंटू में R, भाई फोर्स लग रहा है M2G नीचे, इंटू में ये वाला डिस्टेंस आप करोगे परपेंडिकुलर R, इसमें से माइनस किया क्योंकि दोनों का सेंस ऑपोजिट है गाइस, दोनों का सेंस क्या है ऑपोजिट, M2G इंटू में R ऐसा है और M1G इंटू में R ऐसा है, तो यहां पर दोनों को लिख लिया इस तरह से। अब बारी आती है moment of inertia की। किसकी बारी आती है बच्चों? moment of inertia, जो कि लिखना है इस पॉइंट ओ के अबाउट। यहां पर मैंने AB लिखा, AB is the axis, AB is the axis बच्चों which is perpendicular to this disc, which is perpendicular to the center of this disc and perpendicular to this screen also. तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो moment of inertia में क्या-क्या लिखोगे, यहां सावधानी बरतनी है मेरी इस जुगाड़ टेक्नोलॉजी में। ऑब्वियस है भाई, अगर आप लिखोगे तो एक moment of inertia इसके डिस्क का खुद आएगा और दो मासेस, दो मासेस बच्चों, एक ये वाला मास यहां रखा है और एक ये वाला मास यहां रखा है, तो इन दोनों मासेस के moment of inertia भी कंसिडर करने पड़ेंगे। इसलिए लिखा है m2r square plus m1r square. Are you getting my point और नॉट? इनटू में अल्फा। सारी चीजों को जब तुम सॉल्व करोगे तो यहां पर ए का वैल्यू, ए मतलब क्या हो गया बच्चों आपका एक्सेलरेशन ऑफ द ब्लॉक्स, ये आ गया उसका result, acceleration of the blocks ये आ गया रिजल्ट बच्चों। अब बताओ जरा कितनी इक्वेशन लिखी तुमने? तुमने इक्वेशन लिखी केवल और केवल एक। वहां कितनी इक्वेशन लिखनी पड़ रही थी? वहां लिखनी पड़ रही थी तीन इक्वेशन। कौन सा मेथड आसान है जी? ऑफ कोर्स बात है यार, तुम्हारे भाई का जुगाड़ टेक्नोलॉजी आसान है। Are getting my point और नॉट?
राइट जी, एवरीवन अंडरस्टूड, समझ में आया सबको, क्लियर है? बिल्कुल सही। किसी ने लिखा है कि सर इंडिया में ही जुगाड़ सबसे ज्यादा चलता है, तो वो मुझे <clears throat> मेरे साथ जब मैं थोड़ा बहुत कविताएं ऐसे पढ़ने जाया करता था कभी-कभी सम्मेलन में, तो मैंने <clears throat> देखा था, है ना, तो बहुत रेस्पेक्टफुल एक कवि हैं, वो कहते हैं कि भैया जो हमारे भारत में जो भारतीय है, शुद्ध भारतीय, वो कहते हैं विशुद्ध भारतीय, है ना, तो वो नहीं रहे आजकल खैर, लेकिन बहुत बढ़िया बहुत फेमस कवि हुए। तो वो कहते हैं कि विशुद्ध भारतीय वो है जो अपने टूथपेस्ट को खत्म हो चुका है पूरा, लेकिन उसको किसी कोने पर ले जाकर पूरा बोले वहां पर इकट्ठा करता है, फिर कैंची से उसको काटता है और पूरा साफ करके पूरा इस्तेमाल करता है, बोले ये है विशुद्ध भारतीय। I think आप में से कई लोग इस बात को एग्री करेंगे, right? It's quite funny but the thing is. चलिए अगले सवाल पर आ जाते हैं बच्चों। A uniform bar, uniform bar hinged at one end is released from horizontal position so as to fall under gravity. The initial acceleration of the rod will be, ये रॉड जो है इस पॉइंट के अबाउट घूमेगा, है ना जी, ये हिंज है, ये कैसा है बच्चों, ये हिंज है, इस पॉइंट के अबाउट ये घूमेगा, ये घूमेगा तो इसका इनिशियल एक्सेलरेशन, जो इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है, वो हमें कैलकुलेट करने के लिए कहा गया। कैसे घूमेगा जरा तो देख लो जरा। मैं कहता हूं ना यार कि भाई साहब सोचने का नजरिया होना चाहिए, क्रिएट तो किया जा सकता है, राइट। सो ये देखिए क्रिएशन आपके सामने, मैंने होल्ड करके रखा है। If you see my left hand, मैंने इस रॉड को पकड़ के रखा। If you see my right hand, मैंने इसको हिंज कर दिया बच्चों। अब अगर ये मैंने पकड़ के रखा, या तो एक बात ये हो कि कोई कैंची से लाके इस धागे को काट दे, या फिर ये है कि मैं छोड़ ही दूं, है ना, तो ज्यादा बेहतर है। कहां हम कैंची से लाकर काटेंगे, राइट, तो छोड़ देते हैं। जैसे ही मैं छोड़ूंगा ये क्या करी बच्चों, ये इस इसको अगर आप ऑब्जर्व करोगे फील that कि सर ये ऐसे रोटेट करना स्टार्ट हुई। The moment when I release this, the moment when I release this, इसका कुछ न कुछ एंगुलर एक्सेलरेशन होगा। That initial angular acceleration is required. और अगर उसे कैलकुलेट करना है, बड़ी मजेदार और सस्ती सी टेक्निक है। You can feel this here also, you can feel this, right जी। एक से बढ़कर एक आज आपके लिए काम किए गए। देखो यहां से छोड़ दिया गया तो ये क्या कर रही है, रोटेट, बाद में वो ऑसिलेट भी कर रही है, ऑब्वियस बात है, है ना, तो वो ऑसिलेट करेगी करेगी, है ना, तो हमें उसके बारे में ध्यान नहीं देना, लेकिन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है इस पर आ जाते हैं। सर अगर ये यहां इस पॉइंट के अबाउट अगर रोटेट कर रहा है, इसका कुछ इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा होगा, this is the point about which this rod is going to rotate. अच्छा ये जो रॉड है इसका जो सेल्फ वेट कैपिटल एमजी है, इसका जो सेल्फ वेट कैपिटल एमजी है वो नीचे की तरफ एक्ट करेगा ना, और यहां से लगाकर यहां तक का जो लेंथ है वो एल बाई टू होगा। कितना होगा बच्चों वो लेंथ? एल बाई टू होगा। आप समझना जरा ध्यान से, हमने एक इक्वेशन पढ़ी है sir, tau is equals to I alpha. अब जिसने, मैंने क्या कहा था लास्ट लेक्चर में कि जब मैं tau equals to I alpha के बारे में बात करता हूं तो Time tau is equal to alpha के बारे में जब मैं बात करता हूं तो एग्जैक्ट डेटा वाइज अगर मैं बात करूं बच्चों, ऑलमोस्ट 22 से 25% स्टूडेंट्स यहां पर गलती कर जाते हैं टाउ और आई को लिखने में। तुम ऐसी बात नहीं करिएगा। तो जब यहां पर खड़े रहोगे तो टाउ यहां पर लिखना पड़ेगा, और जब टाउ यहां पर लिखोगे तो यहां पर torque, कौन कौन से फोर्सेस है, पूरी रॉड में एक ही फोर्स नजर आता है, वो है बच्चों एमजी। तो मुझे लिखना पड़ेगा सर एमजी इंटू में लेंथ कितनी होगी बच्चों, L by two. Are you getting my point or not? दूसरी बात, दूसरी बात अगर आप यहां पर जज करोगे तो यू कैन फील दैट कि सर आई लिखना है, चूंकि ये रॉड है, क्या है बच्चों ये रॉड है, और इस रॉड का moment of inertia about the axis which is passing through the perpendicular to the rod and one of the end is equal to, तो ज्यादा लंबा खींचने की बजाय सीधे लिख दूं M L square divided by three. Result याद होना चाहिए, रिजल्ट याद हुआ तो चुटकियां बजाने की देर है जी, उसके पहले आंसर आ जाएगा। As I as I see in the chat box many of you are giving the correct answer जी। यहां पर आप लिखेंगे सर अल्फा, आप यहां पर लिखेंगे सर है ना, एक एल से एक एल का प्रोग्राम कैंसिल आउट कर दो जी, एक एल से एक एल का प्रोग्राम क्या करोगे जी, कैंसिल आउट करोगे, M L square divided by three, sorry मैंने एम एल क्यूब कर दिया, एम से एम आप यहां पर कैंसिल आउट करोगे, this comes out to be three G divided by two L and इसका वैल्यू किसका आया बच्चों, अल्फा के बराबर। So three G divided by two L, B option is the correct. चलिए राइट, अमेजिंग गाइस, अमेजिंग। चलिए <clears throat> बहुत बढ़िया, अगला सवाल, अगले सवाल पर चलते हैं, उसको जरा सोचो। अगले सवाल पर there are two cases, there are two cases. एक सिंपल रॉड है जिसे रिलीज करना है और एक रॉड है जिसके फ्री एंड से रस्सी को बांधकर, ये कौन है बच्चों, धागा, ये कौन है जी, धागा, ऑब्लिक रस्सी, धागा बोल दो, रस्सी बोल दो, स्ट्रिंग बोल दो, जो तुम्हें कहना है कह दो जी। तो ये धागे से एक मास एम लटकाया हुआ है, तो बोल रहा है what is the initial angular acceleration in both the cases. चलिए जरा लगाइए दिमाग और सोचिए इसको कि सर हम क्या इसका जवाब देंगे। जिसने सही जवाब दिया है ना जी, मजा आ जाएगा कि आपको बातें समझ में आ रही है, क्योंकि ये बहुत कॉन्सेप्चुअल सवाल है। बहुत बढ़िया, <clears throat> बोल बोल कर थक गए, थका तो नहीं, I am enjoying a lot है ना, बट मैं अभी थोड़ा सा टाइम आपको दे रहा हूं क्योंकि जो ना किलर विजुअलाइजेशन आपके लिए बनाना है ना, बना रहा हूं लाइव क्लास में, लाइव डेमोन्स्ट्रेशन, ठीक है जी। Physics ऐसे ही तो जी जाती है यार, Physics को जिया जाता है। मैं कह-, मैं, मैं ये नहीं कहता कि Physics को पढ़ना चाहिए, मेरे शब्दों में Physics को जीना चाहिए। Physics एक ऐसी चीज है जिसे जिया जाता है, जिसे पढ़ा नहीं जाता, जिसे सीखा नहीं जाता। अगर आप यहां पर देखें भाई, रॉड वाला मामला तो सिंपल है, रॉड वाला मामला तो सिंपल है, आसान है सर। रॉड वाले मामले में तो हमें समझ में आया कि जब आप इसे, जब आप इसे इस तरह से छोड़ते हो तो ये एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से रोटेट होता है, और वो अल्फा हमने अभी अभी कैलकुलेट किया, हाल ही में ताजा ताजा कैलकुलेट किया। लेकिन अगर, अगर आप यहां पर देखें, ठीक है, देखो जो कार है, कार की की भी आज काम आ रही है, है ना, रस्सी से हमने इस मास को हैंग कर दिया, और अगर यहां पर हिंज रखोगे बच्चों, यहां पर इस पॉइंट पर अगर तुमने क्या कर दिया, हिंज कर दिया, तो ध्यान से देखना इसको, इसको ध्यान से देखना। जैसे ही मैं इसको करूंगा ना, आपको एक बात फील होगी, हालांकि ये निकल गया, आपको एक बात फील होगी बच्चों, एंड that thing is कि इस केस में जो रस्सी है वो नीचे जाते वक्त ढीली पड़ जाती है। कई बच्चे केस वन और केस टू में डिफरेंट आंसर दे रहे हैं। इज दिस डिफरेंट और सेम बच्चों? डिफरेंस होगा या सेम होगा, बस इतना बता दीजिए। कैलकुलेशन क्या है वो मैं देख लूंगा। नहीं बन रहा है भैया, कोई बात नहीं, नहीं बनने वाले को बनाने के लिए तो मैं यहां हूं। अरे नहीं बनने वाले को बनाने के लिए ही मैं यहां हूं। पिटाई लगा देंगे उसकी जरा, तुमसे नाराज कौन हो सकता है, कोई नहीं। देखो जरा, तो जब मैं इसको यहां से छोड़ता हूं बच्चों तो this will go like that. अब वो खैर स्लिप करके नीचे गिर गया, but you can feel that कि सर जो रस्सी है ना वो ढीली पड़ जाती है। जब मैं इसको ऐसे रिलीज करता हूं तो ये रस्सी क्या कर जाती है बच्चों, ये मास यहीं रहना चाहेगा और ये रस्सी ऐसे नीचे गिर के ढीली पड़ जाएगी। जब रस्सी ढीली पड़ गई तो तुम क्या बोलोगे, तुम्हें बोलना पड़ेगा कि सर रस्सी के ढीली होने का मतलब है टेंशन की पिक्चर खत्म, और जब टेंशन की पिक्चर खत्म तो torque नहीं होगा। भाई अगर आप यहां पर देखें दोनों केसेस में तो क्लियर विजुअलाइजेशन भी देख लीजिए, बिल्कुल स्लो मोशन में यहां पर हो रहा है बच्चों इस केस नंबर टू के लिए। देखो यहां पर ध्यान से देखो, ये ना धागा, इसको फील करना पड़ेगा यार थोड़ा सा, ये जो धागा है ना देखो यहां पर दिखाई दे रहा होगा सर, जैसे ही मैंने इसको गिराया एट द सेम इंस्टेंट, जब मैं छोड़ूंगा, जब मैं छोड़ूंगा बच्चों एट द सेम इंस्टेंट, ये, ये जो, ये जब घूमना चालू करेगा किसी एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से, उस सेम इंस्टेंट पर ये जो धागा है ये क्या पड़ जाएगा बच्चों, ढीला पड़ जाएगा। मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, धागा क्या पड़ जाएगा बच्चों, धागा ढीला हो जाएगा, धागा ढीला हो जाएगा, सो टेंशन नहीं आएगा बच्चों, धागा ढीला हो जाएगा। दैट इज आप यहां पर लिख सकते हैं sir string becomes slack. String क्या हो जाएगा बच्चों, स्ट्रिंग बिकम्स स्लैक। और अगर आपका स्ट्रिंग स्लैक हो गया जी तो आप यहां पर क्या बोलेंगे sir, there will be no torque. और अगर torque नहीं होगा किसका, इस सेल्फ वेट एमजी का torque नहीं होगा, तो यहां पर जो टेंशन टी है एट इनिशियल इंस्टेंट आप यहां पर बात करेंगे बच्चों अल्फा, तो केवल और केवल ये एमजी होगा बच्चों, इसका torque नहीं आएगा, इसका torque नहीं आएगा। ये समझ में आया कि नहीं आया सबको? इसका क्या नहीं आएगा बच्चों, इसका torque नहीं आएगा। मैं लिख दे रहा हूं सारी बातें, अंग्रेजी की बजाय हिंदी में लिख रहा हूं ताकि तुम्हारे दिमाग में ज्यादा अच्छे से फिट बैठे। तो अगर यहां पर torque नहीं आएगा तो फिर तुम्हें क्या करना है जी, अगर केवल एक ही फोर्स है तो इसका एंगुलर एक्सेलरेशन भी क्या होगा, वही आपका three G divided by twelve, ठीक है जी। और रॉड वाले केस में भी कितना होगा, तो वही आपका रॉड वाले केस में भी अल्फा का वैल्यू कितना होगा, initial alpha three G divided by twelve. अलग अलग इंस्टेंट पर अलग अलग अल्फा हो सकता है, लेकिन यहां पर कितना होगा बच्चों आपका three G divided by twelve. Getting my point और नॉट एवरीवन? ये समझ में आया सबको?
बहुत बढ़िया। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं तो देखो यहां पर यह समझाया गया है जो अभी आपको पढ़ाया, जो क्वेश्चन अभी आपको कराया, अगर आप इसको फिल करेंगे है ना, तो यहां पर देखो जरा इसको डायरेक्ट छोड़ दिया तो ये इस तरह से ऑसिलेट करने लगा। इसका एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा, इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा बच्चों, अल्फा is equal to आप बोलेंगे sir three G divided by two L. और इस केस में भी इसके अगर आप अल्फा की बात करेंगे तो ये भी होगा बच्चों आपका three G divided by two L, क्योंकि जो मास यहां पर रस्सी के थ्रू कनेक्टेड है उसका यहां पर torque नहीं आएगा। लेकिन सोचो जरा, थोड़ा सा इसमें बदलते हैं, इस केस को थोड़ा चेंज करते हैं, और अगर इस इस केस को चेंज करें और अगर रस्सी की जगह, धागे की जगह अगर रॉड लेकर आ जाए बच्चों, धागे की जगह क्या हो जाए, अभी क्या था सर, अभी केस था लाइक this, अभी केस था कि सर यहां पर रस्सी थी, यहां पर क्या था बच्चों, रस्सी था, और यहां पर क्या था सर, आपका कार का की था। तो जब आपने इसको छोड़ा तो ये धागा ढीला पड़ गया, लेकिन ये क्या है, ये रॉड है। क्या ये रॉड ढीली पड़ेगी? ये रॉड ढीली नहीं पड़ने वाली। और जब ये रॉड ढीली नहीं पड़ेगी तो इसके torque को इग्नोर नहीं कर सकते, इसके टेंशन को इग्नोर नहीं कर सकते, इसे लिखना पड़ेगा बच्चों। और जब इसे लिखना पड़ेगा तो इसमें कैसे केस हमें कैलकुलेट करने हैं, चलिए जरा पहले क्लियर विजुअलाइजेशन देख लीजिए, फिर आप यहां पर बात करेंगे सॉल्यूशन की। देखो जब मैंने यहां से रिलीज किया, जब मैंने रिलीज किया तो बिल्कुल अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये जो रॉड है, ये रॉड अगर आप देखेंगे ध्यान से बच्चों, you can feel this कि ये रॉड आपको स्लैक होती नजर नहीं आ रही है, रॉड can not be slack. और अगर आप चाहें तो सेम चीज मैं आपको लाइव एक्सपेरिमेंट भी करके बता सकता हूं बच्चों, छोड़ देता हूं मैं यहां से, तो यू कैन फील दिस कि सर ये जो रॉड है आपकी ये स्लैक नहीं कर रही है, and if this rod is not slack then आपको यहां पर एक्चुअल कैलकुलेशंस करने पड़ेंगे। Are you getting my point और नॉट? यस, टेंशन होगा, टेंशन का torque भी आएगा बच्चों। तो चलिए जरा इसके सॉल्यूशन पर चर्चा परिचर्चा करते हैं। तो यहां पर देखेंगे सर, अगर ये इस पॉइंट के अबाउट रोटेट करेगा किसी एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से, दो दो फोर्सेस यहां पर होंगे बच्चों, एक फोर्स होगा सर इसका कैपिटल एमजी नीचे, एक फोर्स इसका यहां पर होगा बच्चों कैपिटल एमजी नीचे की तरफ। Are you getting my point और नॉट? टेंशन का torque नहीं आएगा क्योंकि if I see as a if I see as a system then आप यहां पर बोलेंगे सर इसमें जो टेंशन होगा ना रॉड में वो टेंशन कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि वो इंटरनल है जी, वो कौन है, इंटरनल है। तो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा सर कि torque के मामले में जब मैं लिखूंगा sir about this point O, तो लिखना पड़ेगा sir torque about point O is equal to moment of inertia about point O into में अल्फा। तो torque यहां पर कौन कौन आएगा बच्चों, torque आएगा एक तो ये एमजी कैसा घुमाने की कोशिश कर रहा है, ये घुमाने की कोशिश करेगा आपको ऐसे, ठीक है, मतलब क्लॉकवाइज। ये कैसे घुमाने की कोशिश करेगा, this also try to rotate you in the clockwise sense. दोनों ही क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश अगर कर रहे हैं तो आपको लिखना पड़ेगा कि सर यहां पर नेट torque क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर एमजी इंटू में लेंथ हो जाएगा एल बाई टू रॉड के लिए, और इस कैपिटल इस एम के लिए, बॉक्स वाले एम के लिए आपको लिखना पड़ेगा सर एमजी इंटू में एल।
अगर moment of inertia की बात करोगे, किसकी बात करोगे बच्चों, moment of inertia की, तो ये जो रॉड है, ये जो स्केल है, टेक it as a rod बच्चों, तो इस रॉड को अगर आप देखोगे तो इसका moment of inertia इस पॉइंट के अबाउट, एंड के about M L square by three हो जाएगा। लेकिन इसका moment of inertia, इस मास का moment of inertia भी तो लिखना पड़ेगा। तो अगर आप, अच्छा ये जो रॉड है ना, ये मासलेस है, लिखा हुआ है बच्चों, ये रॉड कैसी है बच्चों, मासलेस है, तो ये मासलेस है तो इसका moment of inertia लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप देखें तो ये जो मास है बच्चों, ये जो स्टोन है, इसका moment of inertia तो होगा, और इसका moment of inertia अगर आप देखेंगे, राइट जी, तो फिल this, fill करो बच्चों, फिलिंग अगर आप यहां पर समझ गए तो आपको सारी बातें क्लियर हो गई। एक्सिस ऑफ rotation यहां पर कुछ ऐसा है, this is the axis of rotation, this is the axis of rotation. तो ये जो व्हाइट स्ट्रिप आपको नजर आ रहा है, that is the perpendicular distance बच्चों। ये जो व्हाइट स्ट्रिप है, this white strip is the perpendicular distance किसका, इस मास का, इस पत्थर का, इस पत्थर का परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा कहां से, तो आप बोलेंगे सर एक्सिस ऑफ rotation से। moment of inertia में क्या होता है sir, M R square. Moment of inertia से क्या होता है बच्चों, एम आर स्क्वायर। तो you must write one thing over here, एक तो हो जाएगा सर आपका M L square, M L square divided by three, और एक हो जाएगा सर आपका एम इंटू में आपको लिखना पड़ेगा सर, अगर ये भी एल है बच्चों और अगर ये भी एल है तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी सर, रूट टू एल हो जाएगी। सो this will be, आपको लिखना पड़ेगा, एक मिनट इसकी पिक्चर में डिलीट करूं तो ये हो जाएगा सर आपका रूट टू एल का होल स्क्वायर एंड पूरे के साथ आ जाएगा सर आपका अल्फा। अब चलिए जरा सॉल्व करते हैं। So this will be MGL plus MGL, this is ये हो जाएगा सर आपका three MGL divided by two. ये वाली कहानी कितनी हो जाएगी, तो सर this is आपका ML square divided by three plus this will be twice times of आपका एमएल स्क्वायर और इनटू में हो जाएगा बच्चों आपका अल्फा। सॉल्व कर लीजिए, बस छोटी सी बात है यार। सो this is कितना आ रहा है <clears throat> एमजीएल डिवाइडेड बाय टू और ये हो जाएगा सर आपका six plus one that is seven, seven M L square divided by आप बोलेंगे सर थ्री इंटू में आप बोलेंगे सर अल्फा, एल से एक एल कैंसिल आउट, एम से एम का पिक्चर खत्म, तो आप यहां पर बोलेंगे सर this is nine, तो अल्फा का वैल्यू हो जाएगा बच्चों, अल्फा का value comes out to be how much, तीन तीन नौ, सात दो चौदह, so this comes out to be बच्चों nine G, nine G divided by कितना हो जाएगा sir fourteen L, nine G divided by fourteen L is the alpha, nine G divided by fourteen L. Everyone, everyone, very good, very good Ansh, बहुत बढ़िया, thank you so much Amita, everyone बहुत बढ़िया, मजेदार तरीके से आते जा रहे हैं। Well done Asharam, well done Charu, well done Sana, well done gladiator, well done Ansh, well done Faizan, well done Jolly. मजा आ रहा है ना, मजा आ रहा है। rotation कोई ऐसा चैप्टर है क्या जिससे डरना चाहिए? rotation से डरने की क्या जरूरत है यार, और जब तुम्हारा भाई तुम्हारे सामने खड़ा हो तो फिर तो क्या ही डरना यार, आग लगा देंगे भाई साहब। तुम आओ तो कांटेक्ट में, तुम करो तो चर्चा, तुम लगाओ तो फोन किसी भी बात के लिए। भाई अगर किसी भी तरह की एंजाइटी है, डिप्रेशन है, पढ़ाई में मन नहीं लगता सर, फला फला प्रॉब्लम हो गई, एक फोन दस मिनट की बात, सारी समस्याओं को फटकेगी नहीं, जीवन भर सामने नहीं आएगी। इंश्योर करूंगा बच्चों, जो लोग मुझसे बात करते हैं they can write here कि हाँ जी, एक दस मिनट में ये सामने वाला ना पता नहीं क्या कर देता है हमारे साथ, ऐसा लगता है जैसे जादू कर दिया, kind of thing is right. So बच्चों बहुत क्रूशियल टाइम है, इस क्रूशियल टाइम को इस्तेमाल करो। You can access my contact number from anywhere, right? Lots of things are there, right? So the thing is, बहुत सारी जगहों पर हम लोग आपके साथ इंटरेक्ट करने के लिए हैं, टेली पर है, इंस्टा पर है, सब जगह आइए, कनेक्ट होइए। किसी तरह की परेशानी है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, सर अभी पढ़ना चालू किया है बस अब क्या करूं, अभी तो पढ़ना चालू किया है सर, पांच ही महीने क्या मैं कर पाऊंगा। अरे सबसे पहले अपने आप पे डाउट क्यों कर रहा है क्या मैं कर पाऊंगा, पहले बोल अपने आप को कि मेरा जन्म ही डॉक्टर बनने के लिए हुआ है, यस मैं ही कर पाऊंगा, right? That is the thing, not at on over con, ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है बच्चों, ये जिसको कहते हैं ना आत्मविश्वास होना चाहिए, अपने आप पर भरोसा होना चाहिए, बिलीव इन योरसेल्फ होना चाहिए। और उसके बाद तुम्हारे इस भाई को याद कर लो जरा, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दे देंगे रोज इस्तेमाल करने वाली, कुछ छोटे छोटे सूत्र होंगे जिन्हें इस्तेमाल करना, ठीक है। मैं ये तो नहीं कहता कि जीरो से बिल्कुल ऑल इंडिया रैंक वन आ जाओगे, लेकिन कम से कम तुम अपने आप पर गर्व महसूस करोगे, इतना तो कर ही पाओगे, राइट जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो किलर विजुअलाइजेशन आपको सारे दिखा दिए गए। अब यहां पर एक क्वेश्चन है, इसको जरा ध्यान से पढ़ना। अ यूनिफॉर्म रॉड एबी, ये यहां पर रही बच्चों, ठीक है, of length L and mass capital M is held horizontally with the help of one light string and hinge as shown in the figure. If the string at B is burnt, suddenly इसको क्या किया, जला दिया, काट दिया, तोड़ दिया, ओके। तो उसने बोला find out the initial angular acceleration of the rod and the initial reaction force at the hinge. अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, इनिशियल एंगुलर एक्सेलरेशन जो यहां पर आपसे पूछा गया है वो तो अभी अभी हमने कैलकुलेट किया, हाल ही में ताजा ताजा वही तो कैलकुलेट किया। जो एडिशनल बात है उसके बारे में हम यहां पर जरूर चर्चा कर लेते बच्चों। जब मैं इसको यहां से क्या करता हूं सर, कट करता हूं, मैंने कट फ्रॉम here, ये रॉड इस तरह से गिरेगा और ऐसे नीचे आएगा, तो इसका अल्फा, अल्फा तो फिक्स है बच्चों, अभी थोड़ी देर पहले सॉल्व करके आया सर, वो three G divided by two L होगा, सेम वैल्यू आएगी बच्चों, कोई चेंज नहीं। मास इंडिपेंडेंट होता है ना, रॉड का मास कम हो ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, मास का मास यहां पर रॉड का कम हो ज्यादा हो कोई फर्क नहीं पड़ता। सो सी द थिंग्स, अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये जो हिंज है, हिंज अगर होती है बच्चों, हिंज की अगर हम बात करें तो हिंज एक ऐसा सपोर्ट होता है जो दो तरह के रिएक्शंस को क्या करता है बच्चों, दो तरह के रिएक्शंस को परमिट करता है। क्या क्या रिएक्शंस हैं वो, तो दो तरह के रिएक्शंस होते हैं बच्चों, एक वर्टिकल रिएक्शन और एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, क्योंकि घूमना तो अलाउ करता है, घूमना तो क्या करता है बच्चों, अलाउ करता है। अगर मैं देखूं, सपोज अगर मैं इसको हिंज बना दूं, तो अगर इस रॉड को मैं छोड़ूंगा तो ये रोटेट कर सकती है, ये घूम सकती है, लेकिन अगर मैं इसको ऊपर उठाकर ले जाना चाहूं, अगर मैं इसको ऊपर उठाकर ले जाना चाहूं बच्चों, नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि यहां पर इसने पकड़ के रखा हुआ है, आप ऊपर नहीं उठा सकते, आप आगे नहीं खींच सकते, आप पीछे नहीं ले जा सकते। इसका मतलब जब आप आगे पीछे ले नहीं जा सकते तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा सर, एक रिएक्शन आपने लगा दिया वर्टिकल, इसको एन मतलब एन वाई बोला, एक आप यहां पर लगा दीजिए बच्चों हॉरिजॉन्टल, जिसको मैं आर एक्स कहूंगा।
सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप यहां पर बोलेंगे सर कि इस अल्फा को कैलकुलेट करेंगे। इस अल्फा को कैलकुलेट करके नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले कैलकुलेट कर लिया था। This is three G divided by two L. अब दूसरी बात यहां पर जो हो रही है बच्चों, सबसे पहले लिखेंगे sir summation F X equals to zero. Summation F X equals to zero लिखेंगे तो यहां पर और कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स नजर ही नहीं आ रहा। तो जब कोई और हॉरिजॉन्टल फोर्स यहां पर नजर ही नहीं आ रहा और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रॉड आगे पीछे नहीं हो रही, तो आप यहां पर क्या बोलेंगे सर, आर एक्स का वैल्यू जीरो होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन यहां नहीं होगा। कोई खींचने वाला होता तो तो रिएक्शन आती, कोई थप्पड़ मारता तभी तो हम थप्पड़ मारते, किसी को उठ के वैसे मार दोगे तो वो भी आपको मारेगा फिर, राइट जी। तो यहां पर रिएक्शन तब आएगी जब एक्शन होगा, एक्शन ही नहीं है, रिएक्शन नहीं है। लेकिन वर्टिकल डायरेक्शन में एमजी नीचे लग रहा है, वर्टिकल डायरेक्शन में अगर एमजी नीचे लग रहा है तो यहां पर ऊपर की तरफ रिएक्शन फॉर श्योर आएगा। तो आप क्या लिखेंगे सर, आपको एक बात सिखाई थी, F external is equal to total mass into में acceleration of centre of mass, याद करो जरा। अरे भैया आज दो ही तो इक्वेशन सिखाई, दो ही तो इक्वेशन पढ़ाई, और वो दो ही इक्वेशन इस इस पूरे पूरे चैप्टर को गवर्न करते हैं जी। तो यहां पर आपको लिखना पड़ेगा, ऊपर लगने वाला फोर्स हो गया सर क्या, एन, नीचे लगना। अच्छा एक बात और है, एक बात और है जरूर, मैं ऐसे लिखने की बजाय है ना, यहां बड़ा पेट में दर्द होता है इस इक्वेशन को लिखते वक्त ना, यहां बड़ा पेट में दर्द होता है, ऐसे एकदम बिल्कुल रोनी धोनी सूरत लेके बच्चे साथ में सामने आके कहते हैं सर जी आपने ये जो पढ़ाया था ना, ये इक्वेशन मुझे लिखते नहीं आई। तो मैं कहता यार एक बात सुन जरा भाई, इतना सा बता दे मुझे कि इस रॉड को जब छोड़ेगा कहां जाएगी, ऊपर की नीचे? तो कहता सर नीचे जाएगी। दो फोर्सेस है तेरे पास, दो फोर्सेस, एक एमजी नीचे की तरफ, एक एन ऊपर की तरफ। अब बता दे जब वो रॉड नीचे जा रही है तो नीचे खींचने वाला बड़ा कि ऊपर ले जाने वाला बड़ा? भाई जो बड़ा उसको सम्मान दो, हाथ जोड़ के लिखना पड़ेगा यहां पर क्या बच्चों, एमजी माइनस एन, क्योंकि तुम नीचे जा रहे हो इसलिए mg minus N and is equal to total mass इस रॉड का एम हो जाएगा, और यहां पर आपको लिखना पड़ेगा acceleration of centre of mass. Sir ये acceleration of centre of mass तो आपने बताया ही नहीं, आपने पढ़ाया ही नहीं, डाल दो ब्लेम मार साहब। सिलेक्शन नहीं हो तो कौन, मार साहब जिम्मेदार। कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया तो कौन, मार साहब जिम्मेदार। निगाहें हम अगर खुली रखेंगे, कान अगर हमारे खुले होंगे तो बात सारी समझ में आएगी। अब ये पढ़ा चुका हूं पहले, याद करो सर्कुलर मोशन जरा। यहां पर बैठकर अगर तुम देखते हो तो ये अल्फा तुम्हें ऐसा समझ में आया, और अगर यहां पर बैठकर तुम देखोगे तो इस ए का वैल्यू क्या लिखोगे भाई, ए इज इक्वल टू होता है अल्फा इंटू में डिस्टेंस, बोलो हाँ या ना, मैंने एक्स के फॉर्मेट में लिखा। इस रॉड के किसी भी पॉइंट का लीनियर एक्सेलरेशन में कैलकुलेट कर सकता हूं, जिसे मैं टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कहता हूं जी। तो यहां पर अगर मुझे acceleration of centre of mass लिखना हुआ तो मैं क्या लिखूंगा सर, अल्फा इंटू में यहां से यहां तक का डिस्टेंस और यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना लिखो बालको, एल बाई टू लिख दो जरा फटाफट फटाफट, जरा मस्ती में अपने मस्त रहो, लिखो। तो this is three G divided by two L, ये हो जाएगा सर आपका L divided by two, L से L cancel, comes out to be sir three G by four. कितना आया बच्चों, थ्री जी बाई फोर। मजा आ रहा है ना?
मजा आ रहा है? This is three G by four. तो समीकरण क्या बनता है जी? समीकरण बनता है कि सर एम जी में से एन माइनस किया इज इक्वल टू एम लिखा, acceleration of centre of mass की जगह थ्री जी डिवाइडेड बाय फोर को रख दिया। कहां से लाए भैया? लाया था घर से, जेब में डाल के ऐसे छू मंतर करके डाल दिया, राइट जी? नॉट, नॉट लाइक दैट बच्चों, आपके सामने पूरा डिराइव किया है, आपको पूरा समझाया है सर्कुलर मोशन का छोटा सा कॉन्सेप्ट। एन कैलकुलेट करना है ना, फटाफट टाइम भी हुआ जा रहा है, तो यहां पर हम बोलेंगे sir N is equal to M G minus, आप लिखेंगे sir three M G divided by four. भाई पूरे में से पचहत्तर प्रतिशत जाएगा तो बचेगा कितना? पच्चीस प्रतिशत। ये थोड़ा सा ना एकदम बिल्कुल एक्टिवली काम करना चाहिए। चलो भागते एकदम बिल्कुल रश में, Ashwani sir is waiting, right बच्चों। तो नॉर्मल रिएक्शन कितना आ गया? mg divided by four. This is the only reaction here बच्चों। तो ये पूछा जा सकता है। कंटिन्यू करेंगे, बहुत सारे सवाल अभी आपको और सिखाने हैं, बहुत मजेदार बातें अभी आपसे और करनी है बच्चों। तो one by one, one by one interact करेंगे और चीजों को डिस्कस एंड डील करेंगे, राइट। चलिए एक लास्ट आपको बात बता देता हूं, अगर यार कम टाइम है ना, इस कम टाइम को बहुत इफेक्टिव तरीके से इस्तेमाल करना पड़ेगा। There are lots of option that you have for plus बच्चों, और इतना कम अगर आप अपने खुद के ऊपर इन्वेस्ट करते हैं तो ये जिंदगी आपको पता नहीं कितना ज्यादा रिटर्न देगी बच्चों। तो try to think to invest on yourself, not to think कि सर यहां पर फी है, इसको फी की तरह लोगे तो बिल्कुल आप अदर वे में सोचोगे, राइट। तो think like investment on yourself and use the code M S live और आ जाइए अपने इस भाई के साथ ही, आपको इंश्योर करूंगा Physics आपका जीरो से हीरो हो जाए। So don't forget to use code M S live while coming on the plus, right ji. At last आपसे बात करूंगा बच्चों, Unacademy NEET is not a channel, it's your and our family, तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें।